नमस्कार दोस्तों, FNN NEWS में आपका स्वागत है। दोस्तों, बीजेपी के सबसे चिरपरिचित चेहरों में से एक नितिन गडकरी को हाईवे मैन ऑफ इंडिया कहा जाता है। सड़सठ साल के गडकरी नौ सालों से केंद्र में सड़क परिवहन और हाईवे मिनिस्टर के रूप में इस महकमे में किसी भी मंत्री से ज्यादा लंबी पारी खेल चुके हैं। इस बार फिर उन्हें उनका यही पसंदीदा मंत्रालय दिया गया है। वह मौजूदा दौर में देश के सबसे बड़े बीजेपी नेताओं में एक हैं। उनके बारे में एक रोचक बात कही जाती है कि उन्होंने अपनी बेटी की शादी एक ऐसे लड़के से की थी जिसके पिता ने नागपुर में उनके ही खिलाफ आंदोलन छेड़ा था। 9 जून को जब मोदी सरकार का शपथ ग्रहण राष्ट्रपति भवन में हुआ तो ये पक्का था कि नितिन गडकरी को वही मंत्रालय मिलेगा जो वह 9 सालों से संभाल रहे हैं। वह सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री के रूप में सबसे लंबे समय तक सेवा देने वाले मोदी सरकार में अकेले मंत्री हैं। उनके पास 2014 से एक ही मंत्रालय है। मुंबई पुणे एक्सप्रेस से गुजरने वाले आज भी उन्हें याद करते हैं। कहा जाता है कि उन्होंने देश में नेशनल हाईवे को बढ़ाने, बढ़िया सड़कें और फ्लाईओवर बनाने वाले शख्स के तौर पर जाना जाता है। जब भी कोई पुणे से मुंबई एक्सप्रेस की यात्रा करता है तो उसे ये जरूर बताया जाता है कि ये एक्सप्रेस वे नितिन गडकरी ने बनवाया है। ये उन्होंने तब बनवाया जब देश में एक्सप्रेस वे का ज़्यादा रिवाज नहीं था और इसकी लागत भी बहुत ज़्यादा थी। तब महाराष्ट्र के लोक निर्माण विभाग का मंत्री होने के दौरान उन्होंने इसे बनवाया। इसने उन्हें शोहरत भी दी। बीजेपी में राष्ट्रीय अध्यक्ष बने। देश को उनकी पहचान इसी एक्सप्रेसवे ने दी। फिर दूसरी बार तब उन्हें देश ने सही तरीके से जाना जब वह बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष बने। तब उनकी हिंदी कुछ कमजोर होने से कई बार वह बयानों के लिए विवादों में घिरे, लेकिन धीरे-धीरे उन्होंने ये छवि बना ली कि वह सबको साथ लेकर चलने वाले मृदुभाषी नेता हैं, जिनकी विजनरी क्षमता का कोई जवाब नहीं। चीन को पछाड़ दुनिया में सड़क का दूसरा बड़ा नेटवर्क बनाने वाले। ये भी कहा जाता है कि देश में कई पब्लिक प्राइवेट प्रोजेक्ट्स की अवधारणा के पीछे वही थे। उन्होंने इस कॉन्सेप्ट से कई बड़े प्रोजेक्ट्स को पूरा किया। पिछले दशक में नब्बे हजार किलोमीटर से ज्यादा राष्ट्रीय राजमार्ग और तीस हजार किलोमीटर नई सड़कें बनाने का श्रेय गडकरी को जाता है। जुलाई 2023 में जब भारत ने चीन को पछाड़कर दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा सड़क नेटवर्क बनाया, तब नितिन गडकरी ने इंटरव्यू में कहा, अगले पाँच सालों में भारतीय सड़कें अमेरिका की सड़कों को टक्कर देगी। नागपुर में अब भी हफ्ते में दो बार लोगों से मिलते हैं। वह नागपुर में पैदा हुए, वहीं पढ़ाई की, वहीं वकील बने। छात्र जीवन में वही अखिल भारतीय छात्र परिषद से जुड़े, यही उनकी करीबी संघ से बढ़ी।
अब भी कहा जाता है कि सरकार में वह संघ के सबसे पसंदीदा और करीबी लोगों में हैं। उनका अपना मजबूत आधार और पकड़ है। केंद्र की राजनीति में आने के बाद भी वह हर हफ्ते दो बार नागपुर में होना जरूर सुनिश्चित करते हैं ताकि लोगों से मिल सकें। एनडीए सरकार में उनका काम मिसाल बना। उन्हें नागपुर में सभी जाति, धर्म, लिंग और पंथ के लोग पसंद करते हैं। अब की बार उन्होंने कांग्रेस के निकटतम प्रतिद्वंदी को लगभग एक लाख अड़तीस हजार वोटों के अंतर से हराया। मोदी सरकार में वे ऐसे मंत्री भी हैं जिनका प्रदर्शन किसी मिसाल की तरह लिया जाता है। ये हर कोई मानता है कि इन 10 सालों में सड़कों और नेशनल हाईवे को लेकर काफी काम हुआ है। अब उनकी शीर्ष प्राथमिकताओं में से एक भारतमाला परियोजना के प्रथम चरण के अंतर्गत ग्रीनफील्ड एक्सप्रेस परियोजनाएं होंगी। बेबाक बोलने वाले शख्स, वह बेबाक बोलने वाले शख्स भी हैं, विरोधियों की भी तारीफ करते हैं। बीजेपी के साथ सभी दलों में उनके दोस्त हैं। वह आमतौर पर ऐसे नेता हैं जो अपने विरोधियों की भी तारीफ करते दिख जाते हैं। तो दोस्तों, कैसी लगी आपको ये जानकारी हमें कमेंट करके बताएं, साथ ही लाइक और शेयर भी करें।